नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं the khabardar news. Baghelkhand की, बिंद की, प्रदेश की और देश की लोक संस्कृत, लोक जीवन से जुड़े हुए रामलीला की बात आज हम करने वाले हैं अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से। रामलीला मतलब मर्यादा पुरुषोत्तम राम के जीवन से जुड़ी हुई लीलाओं का चित्रण मंच के माध्यम से दर्शकों के लिए किया जाता रहा है। देश में बहुत सारी रामलीलाएं रही हैं और उन्होंने लोक जीवन में गहरी छाप छोड़ी है। रामलीला की सबसे बड़ी विशेषता की बात करें तो एक तरफ राम का मर्यादा पुरुषोत्तम का उत्तम चरित्र है, दूसरे तरफ रावण का अहंकार है। एक तरफ सत्य की परिपाटी है, दूसरे तरफ असत्य का दृढ़ निश्चय है, एक दुस्साहस है। किस तरीके से लोक जीवन को रामायण ने, रामलीला ने, राम के चरित्र ने, रावण के अहंकार ने या सत्य और असत्य ने प्रभावित किया है, ये एक प्रमुख पहलू है जो देश भर के लोगों के लिए आस्था का निर्माण करता है, देश भर के लोगों के लिए सत्य के मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करता है। वर्तमान समय की बात करें तो राम मंदिर अब निर्माणाधीन है। सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर पर फैसला अपना ला दिया है और आज भी देश भर में छोटे-छोटे मंचों के माध्यम से रामलीलाओं का आयोजन किया जाता रहा है। आज मेरे दाएं और बाएं साइड जिन दो कलाकारों को आप देख पा रहे हैं, ये उन्हीं छोटे मंचों से निकल करके राम के चरित्र को लोक जीवन पर बिखेरने का एक अद्भुत प्रयास करते हैं। हमारे बगल में आप देख पा रहे हैं कृष्णकांत जी को। कृष्णकांत जी के रामलीला की लीलाओं की शुरुआत, रामलीला के चरित्र की शुरुआत उनके बचपन में हो गई थी। उम्र लगभग 10-12 साल और राम के चरित्र से इनके जीवन की शुरुआत हुई और वर्तमान में अपने रामलीला के व्यास की गद्दी को संभालते हैं। वहीं हमारे बगल में देवराज जी हैं। रामलीला का एक चरित्र और होता है जिसमें गंभीरता के साथ, जिसमें दुखों के साथ, जिसमें आनंद के साथ हास्य की बौछार करने वाला एक कलाकार होता है। रामलीला की भाषा में जिसे विदूषक कहते हैं। लेकिन संपूर्ण चरित्रों के बाद भी यदि रामलीला में विदूषक की अनुपस्थित रहे तो रामलीला कहीं ना कहीं अधूरी रह जाती है। क्योंकि मान लीजिए कि राम वनवास की ओर जा रहे हों, सारी की सारी जनता भाव विभोर है, और उस वक्त जो आनंद है वो आनंद कहीं ना कहीं एक दूसरी दिशा में जाता हुआ प्रतीत होता है। तब देवराज जी जैसे विदूषक आते हैं उसी रामलीला में और उस अति गंभीर हुए माहौल को संभालते हुए उसे एक हास्य की परिपाटी की ओर, आनंद की परिपाटी की ओर ले जाते हैं। तो हम आप दोनों लोगों का, दोनों कलाकारों का तो सबसे पहले द khabardar news पर बहुत स्वागत करते हैं। स्वागत है आप दोनों लोगों का। तो पहला सवाल कृष्णकांत जी हम आपसे करना चाहेंगे, राम के चरित्र को आप रामलीला का माध्यम से जीने का प्रयास करते हैं। राम का जो चरित्र है वो लोक को, वो लोक जीवन को क्या सीख देता है, क्या प्रेरणा देता है, या क्या चीज़ें उनसे आपने सीखी है?
लोगों को चाहिए कि भाई जो भगवान राम मर्यादा के पूर्वक काम किए हैं, अपना दिखाए हैं लोगों को, वो लोगों को चाहिए कि उसी ढंग से वो भी ढलें।
जी। जी।
हाँ देखिए, ये होली की होली की शुभकामनाएं आपको हार्दिक बहुत धन्यवाद देता हूँ जो हम लोगों को इसमें जोड़ रहे हैं।
जी। जी।
देखिए, ये स्वर्गीय रामदरस तिवारी जी का मंडल है महाराज, इस समय इस दुनिया से विदा हो चुके हैं और उन्हीं के सुपुत्र हैं ये हमारे कृष्णकान्त तिवारी जी।
जी। जी। जी।
और ये इनके छोटे भाई जो अभी पिंटू जी का लिए हैं, ये भी बहुत बड़े गायक हैं।
जी। जी।
हमारे क्षेत्र में इनको कौन नहीं जानता है।
जी।
और, और ये कृष्णकान्त तिवारी के द्वारा हम भी कई वर्षों से मैं जुड़ा हूँ इनके साथ, जो कुछ शिक्षा दीक्षा कुछ भी पाए हैं तो सभी इन इन्हीं के द्वारा पाए हैं। तो जी मैं इनके मंडल में कॉमेडी का काम करता हूँ, विदूषक।
जी।
और इस, इस रामलीले से बहुत लोगों को सीख मिलती है, बहुत से प्यार मिलता है, बहुत से।
जी।
और, और ठीक है, आप जैसे कहते हैं कॉमेडी तो कोई बात नहीं है, ये सब समय की बात होती है। लेकिन हम, हम लोग जहाँ जहाँ ये भगवान का चरित्र करते हैं तो हम लोगों को बहुत सी बधाई और बहुत सा प्यार मिलता है।
जी।
और जब हम लोग वहाँ से विदा होते हैं तो जैसे लोग बाग लड़कियों को विदा करते हैं उस तरह से हम लोग जब वो गांव से जब समाप्त होता है कार्यक्रम चलते हैं तो उस तरह से सभी गांव के पूर्ववासी सब ये मतलब पहुंचाते हैं बड़े भाव से। मैं हम लोग तो कई गांवों से चले हैं तो लेकिन कम से कम महीना पंद्रह दिन वो लोग हम लोगों को भूले नहीं और हम लोग उन लोगों को नहीं भूले।
जी।
और इसने हमेशा बराबर बना है।
जी।
और ठीक है, हम कॉमेडी करते हैं। एक बार क्या हुआ कि हम इन्हीं के मंडल से गया घर, तो हमारे मेहरारू को बुखार हो आई।
जी। जी।
बुखार समझी थे कि नहीं समझी रहे, तो बुखार हो गया और छोटे छोटे बच्चे हैं ना पिंटू जी। हाँ तो जब घरे घरे पहुँचन तो लड़का लागे रो भाई पापा रोटी रहे। पापा रोटी रहे अब जब जब कबू बनाए होई तो बनाई। तो हम घोरायन। घोरायन हम कहन हम कहन के करे पर्वतिया। कहिस का आए? हम कहन के लड़का रोबल रहा खाए के नहीं दे तो गद्दा ओढ़े पौड़ी रहा धौ फूरी नहीं आ धौ हमका देख के।
जी। जी।
ऐसे के घर में काम बहुत पड़त है।
जी।
तो गान टटोहन नारी।
जी।
तो बुखार फूरिन रहा देह गरम रहा तो हम कहन के ऐसा करके धीरे धीरे बना ले दू ठे रोटी उल्टाए ले लड़का तो रोकता ही ला हाँ।
जी।
तो कहे ला कि हमारा जीव नहीं चल रहा है अपना ही उल्टाए ले।
जी।
तो हम कहन अच्छा ठीक कह रहे कही कि तू दू ठे पानी पी लिया है। अब भूखा हम चलन गए रहन। तो गए तो पिसान सानन और रोटी बनान तो लड़कन के इकट्ठे पकड़ायन। अब जब एक ठे रोटी हाथ में पोई लाहे एक ठे तवा में एक ठे गई में घुसी है। तो घाई वाली सी गई और तवा वाली जब घाई में डारन तो हम एक ठे हमका मर्ज आवत है अपना जाने हुई कि ना जाने हुई। आ, आप सुनन होई कि मिर्गी आवत है पर मिर्गी ना होई हमका मुर्गी आई आवत ही। हम्म। ते वह जब जब रोटी डारन घई में घई से बाहर करन आ जो के तवा में तवा वाली डारे के करन तब वह मर जब हमरे मुर्गी आई गई। जब मुर्गी आई तो हमारे इतनी घुटकी संचे चूल्हा के घई में साहब घुस गई। जब चूल्हा के घई में घुस गए तो गोड़ हाथ लाख छटपटाई भाई जी कष्ट में पड़ गया। मेहरारू खट से देखी उठ के जाना राशन कार्ड में तेल पाई थे कोटा में। तो अतनी होशियार हमार मेहरारू रही मान लीजिए अपना से बताई आन से तो नहीं पर अपना से कह दी थी। अतनी होशियार मेहरारू रही के तो वह दौड़ के गए कुठुली के गोड़ा तरी वह दस लीटर के गैला नहीं। एकदम कईक महीना के तेल बचा रहा है लाइटू लगवा लिए हन तो तेल के खपत कम हो रहा। तो लगभग सात आठ लीटर रहा भा। तो जब सात आठ लीटर रहा तो जब गोड़ हाथ छटपटाए लाग तो मेहरारू देखी थी तो कहिस कि अरे ई तो स्वामी जी हमारा आज जरे जाता। तो जाना तनी होशियार ही रही।
जी।
तो अतनी होशियार रही कि भाई गई तो मट्टी के तेल ले आके दस लीटर चूल्हा में डाली थी तो आगी बुताई गई तो फिर हम बच गए। तो ऐसे ज़िंदगी के ठिकाना ही नहीं अभी हम के कृष्णकान्त तिवारी के संगे जुड़े हैं। तो वही मेरे सबके मेहरारू दे जैसन हमारी है अब अपनो काज होएगा कि नहीं बा?
नहीं हमारा तो अभी नहीं हुआ।
अब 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 मतलब कुमार है हम चिंता न करी आसम होई ऐसे के कोरोना कमजोरान है।
अच्छा।
होई जी। तो यह हम अपने कृष्णकान्त तिवारी के साथ कई वर्षों से जुड़े हैं अब हमहू लोग दोनों जने राम लक्ष्मण बने हैं। अब इस समय अब कॉमेडी में आ गए हैं वो व्यास गद्दी में आ गए हैं। और और व्यास जी ये भी है हमारे पिंटू भैया।
हाँ तो आप कोरोना की बात कर रहे हैं।
हाँ।
हमने सुना कि आपकी जो राम गद्दी है तो यहाँ राजा राम का अभिषेक अभी तक नहीं हुआ।
नहीं यहाँ की बात नहीं है।
हाँ।
वो भगदेवा की है।
हाँ।
पर का करी कोरोना ही आई नहीं कराई दी।
हाँ।
तो सरकार की राजगद्दी हो जाती है, राम जी की राजगद्दी कोरोना रोक देता है, क्या कहेंगे इस पे?
हाँ अब इस पे क्या कहें, लगता है कि उन्हीं की माया है।
हाँ।
और और बहुत है निशाचर छूट गए तो पता नहीं आवत। हाँ रात के फिर सपने में आई तो चढ़ बैठी।
हाँ। हाँ। जब रामलीला करके जाते हैं घर की तरफ तो निशाचर सपने में भी आते हैं।
जी। अरे नहीं, वो रास्ता रोक देता, चुड़ैल घलाए मिलत ही रास्ता में।
हाँ। तो फिर क्या करते हैं, क्या बोलते हैं?
फिर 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 कुछ नहीं, वह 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 एक बेर का भा कि हम लीला बंद भा चलन घरे ते एक ठे भूत मिला, तो भूत कहते हैं चुत्ती नहीं है, तो हम कहन चुत्ती नहीं आए, तो सोचिस कि यह भूत ही आए, ऐसे कि मेछा ओछा बनाए रहन, तो सोचिस वह वह भूत आए तो रास्ता हमार छोड़ दी, तो हम प्रेम से चले गए बरू के पहुँचाऊबा वह घरे तक, अब कहीं कुछ नहीं।
हाँ। हाँ।
जी।
जब कला करते हैं जो तो हास्य दिखाते हैं, दर्शक हंसते हैं।
जी।
एक कलाकार के, हास्य कलाकार के जीवन की यही उद्देश्य होता है कि दर्शकों तक हंसी पहुंचाए।
जी जी।
तो कैसा लगता है, क्या महसूस होता है?
हम हमको तो बहुत अच्छा लगता है और जितने भी कलाकार रहते हैं तो सब बहुत से धन्यवाद देते हैं, बहुत से प्यार देते हैं।
जब जैसा आपने बताया कि जब कहीं पे रामलीला चलती है, जब वापस आते हैं तो बेटी की विदाई के तरीके से वो करते हैं, प्रेम मिलता है।
हाँ जी। हाँ, अभी हम लोग यहाँ सीधी में किए थे, पड़रा गांव एक है जहाँ वो जेल बनी है, पड़रा सेंटर जेल, वहाँ हम लोग किए थे।
जी। जी। सेंटर जेल। जी।
लेकिन साहू परिवार जरूर हैं, लेकिन उनका स्नेह आदर इतना प्यार मिला कि वहाँ से आने का मन नहीं करता था।
तो जेल में तो नहीं रोक दिए थे आप?
नहीं, जेल में तो नहीं गए थे, लेकिन थे उसके पास ही में।
क्योंकि आपके जीवन में तो बहुत कलाकार कलाकार लोग रहते हैं। अब मिट्टी के तेल से आग बुझ जाती है तो कहीं ठहराने के लिए जेल तो नहीं ठहरा दिए?
हाँ। नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। तो इसी यही हम लोगों की कथा चल रही है। अब अब हम लोग खेतों नहीं काट सकी थे, माटी नहीं खन सकी।
हाँ। अब उस उसमें क्या समस्या होगी?
वो समस्या ई है भाई कि पीछे भगवान के कीर्तन करी थे, सिर्फ भगवान के नाम जपी थे, तो भगवान से यह कही थे कि भगवान जब तक जी तो यह मेरे हमारे के चाला चलाता रहा।
हाँ। पहली बार जब रामलीला में हास्य कलाकार बने थे तो पहली बार कैसे अनुभव हुआ, क्या लगा?
पहली बार अ- अनुभव हुआ जिस समय, अब तो हमारे संचालक इस समय कृष्णकांत जी हो गए, पहले इनके बड़े भैया इनके भी उनको मुन्ना तिवारी जी बोलते थे, इस समय नागपुर में रहते हैं।
जी। जी।
तो मतलब उ- पहले कॉमेडी का काम वही करते थे, लेकिन वो अब इस- जी हाँ, उनका ट्रांसफ़र हो गया तो ये आ गए, तो हम लोग दोनों जने जोड़ी समोड़ी हन, हालांकि जेठ हन इनसे, लेकिन ह- ह- हमारा और व्यास का बहुत पटता है।
हाँ। उनका ट्रांसफ़र हो गया तो आप आ गए। तो जब पहली बार आपने कॉमेडी की वहाँ पे तो क्या लगता था कि कर पाएंगे, दर्शकों को हंसा पाएंगे?
हाँ, यही लगता था, लेकिन लेकिन फिर धीरे धीरे करते करते अब हो गया एकदम न- न- निर्भीक हो चुके हैं।
अकेले में जब कोई समस्या आती है तब उसका समाधान कैसे होता है फिर?
अकेले में तो फिर
एक हास्य कलाकार भी रोता है।
रोता है।
और जब वो रोता है तब फिर उसको कौन चुप कराता है?
ओका फिर चुप करावे कि वह मेहरारू है। मेहरारू फिर फिर आई तो कही होगा ना रोबा ना रोबा हम हमन ना। एक बेर का भा के मेहरारू मर गई। ओइसन बताइला है तो लागन रोबै। तो गाँव वाले पूछिन काहे रोबा लाहा? कहिन के ना रोबा। और फिर एक दार बाबू मर गए तो पुन गाँव जुहान कहिन काहे रोबा लाहा? तो हम कहन बाबू मर गए। तो कहला हो अगर चुप हो जा तुम्हार बाबू हम आहन। और एक दार मेहरिया मर गई तो पुन लागन रोबै। तो पुन जनता आए तो कहिन काहे रोबा था? तो हम कहन के मेहरारू मर गई। तो के उन्हें कहिस के के उन्हें कहिस के होएगा होएगा ना रोबा तुम्हार मेहरारू महीन बन जाब। बाबू के दार सब कहिन के बाबू बन जाब। और मेहरिया के दार के उन्हें कहिस। जी।
वैसे कोई बताता नहीं है, पर आप हमसे बहुत सारी चीज़ बता रहे हैं।
जी।
बेलन वेलन मिला है?
बेलन का चीज़?
मतलब घर में बेलन मिला है जो तो आपकी पत्नी के द्वारा पिटाई उटाई हुई है कभी?
हो गो वैसा नहीं पर सैंडल सात नंबर बढ़िया माजी धरी रहा थी। जब कोनो अनर्गल काम बा ना भैया पिंटू। पर ई हवे के और नहीं केवल नंबर भर लिखा था औसन बाजत नहीं।
मतलब अभी चिपका नहीं है, प्रिंट नहीं पड़ा।
आ हाँ आ हाँ हाँ पेंट नहीं पड़ा पर नंबर लिख जाते फिर जब नहाई धोते तो मिटा जाता है।
अच्छा, पड़ जाता है कभी कभी।
अब हो गया दुधार गाय के लाता सही परत है ना। <laughs> ना हो हो गया भैया जी।
तो अब हम बात करते हैं कृष्णकान्त जी से। राम राज्य कैसा था, क्या मानते हैं, कैसा होना चाहिए?
भाई सभी सुखी होना चाहिए।
सब सुखी रहें, सब समृद्धशाली रहें, सब पूरे राज्य में शांति रहे, यही राम राज्य है।
जी। जी।
और यही राम के जीवन से, राम के चरित्र से आप दर्शकों को हम सब लोग सीखते हैं।
जी।
आपसे चर्चा करके काफ़ी अच्छा लगा। हालांकि बहुत कम शब्दों के माध्यम से आपने बात करने की बात कही, और आपने जो आपकी भूमिका है उस भूमिका को बहुत बेहतर तरीके से जीने की कोशिश की है।
जी। जी।
एक खास कलाकार होता है, वो किसी ने कहा था या फिर शायद हम ही ने कहा हो कि हंसते हैं तो दिल के भीतर बहुत सारे गम होते हैं।
जी। गम होते हैं।
तो वही चीज़ है कि सामने हम हंसते हैं, क्यों? क्योंकि सामने वाला हंसे।
हाँ से।
हमारे अंदर क्या है उस चीज़ को छुपा के हंसते हैं।
हाँ वो तो हम जान रहे हैं।
हाँ, वो तो पीड़ा सैंडल का नंबर।
जी। जी जी याद है। <laughs>
वो दूसरी चीज़ होती है।
जी।
और कुछ सुनाना चाहें और कुछ हमारे दर्शकों को एक दो और चुटकुले सुना दें, वो भी अपने वो भी अपने पेट की पीड़ा भूल जाएं।
हो गया। अब अब ठीक है, चुटकुल्ला चलिए, अब अब टाइम तो हो गया है। अब हम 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 लोगों का निवेदन है कि आप मीडिया से आ ही गए हैं तो हमारी इच्छा है कि थोड़ा सा हमारे कार्यक्रम का थोड़ा सा ले लीजिए, इसके बाद फिर इसको भेज दीजिए।
हाँ। जी। जी। तो ये थे हमारे साथ हास्य कलाकार विदूषक और इस रामलीला के रामलीला मंडली के व्यास महाराज कृष्णकान्त जी। दोनों लोगों ने हमसे चर्चा की और अपने जीवन से जुड़े अनुभवों को साझा किया। बने रहिए the khabardar news के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करें।